वेरी गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का टारगेट ऑन ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में। मैं Sandeep Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं। ctet का एग्जाम जनवरी 2024 वाला 21 तारीख को संपन्न हुआ। पहले शिफ्ट का पेपर अर्थात पेपर टू जैसे ही खत्म हुआ, बहुत सारे रूमर्स आने शुरू हो गए, बहुत सारी बातें आनी शुरू हो गई अलग-अलग यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से आप सभी के पास संदेश आने लगे कि यह paper leak हो गया है और पेपर अब कैंसिल होगा। जिनको पेपर वन देना था, जो दूसरे शिफ्ट में पेपर देने जा रहे थे, उनके ऊपर हंड्रेड परसेंट बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ा होगा। उनके पेपर देने का नेचर और मूड बदल गया होगा, क्योंकि जब भी कभी ऐसी खबर हमें बीच में सुनाई पड़ती है, जब पेपर दो दिन के दो शिफ्ट में होता है, अलग-अलग पार्ट्स में, अलग-अलग पालियों में होता है, तो निश्चित तौर पर एक जगह पर अगर अफवाह कोई फैलती है, कोई बातें आती हैं, तो उसका प्रभाव अगले शिफ्ट में जरूर पड़ता है और उससे आप प्रभावित भी हुए होंगे। हो सकता है प्राइमरी का पेपर जो दे रहे होंगे, उनके पेपर का जो इफेक्टिवनेस है, जो उनकी स्किल है, जो उन्होंने तैयार किया होगा, उसको सही से वो परफॉर्म नहीं कर पाए होंगे, जो एकदम गलत है। इस तरह से आपको कभी नहीं करना चाहिए। जब भी कभी कोई पेपर हो, आप ध्यान से उस पेपर को पूरी तरह से एंड तक दीजिए, क्योंकि अगर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव पेपर के लीक का या पेपर के कैंसिल होने का पड़ेगा तो सभी जगहों पर पड़ेगा और उसका इम्पैक्ट आपके ऊपर गलत ना पड़े, ऐसा प्रयास आपको करना चाहिए। जब हम लोग लाइव सोल्यूशन करा रहे थे, उस दौरान भी आप में से बहुत सारे लोग हमें संदेश देना शुरू किए कि सर पेपर कैंसिल हो गया, paper leak हो गया है, अलग-अलग जगहों पर न्यूज चलनी शुरू हो गई है। निश्चित तौर पर हम भी इससे प्रभावित हुए। हमने आपको एक शॉर्ट्स वीडियो दिया। मैंने उस समय भी कहा कि आपको कोई अभी कोई ऐसी आधिकारिक, कोई ऑफिशियल न्यूज नहीं आई है जिससे कहा गया है कि पेपर कैंसिल हो गया है, आप अभी केवल अपने आंसर का मिलान करें। ये संदेश मैंने आपको कल ही प्रोवाइड कर दिया था, परसों ही प्रोवाइड कर दिया था। निश्चित तौर पर paper leak हुआ है, ऐसी खबर हम तक भी पहुंची है। हमारे पास भी कोई ऐसी ऑथेंटिक जानकारी तो नहीं, लेकिन आ, सोशल मीडियाज के माध्यम से कुछ ऐसे फैक्ट्स, कुछ ऐसे जनरल चीजें हमारे पास आई जिससे हम कह सकते हैं कि अलग-अलग जगहों पर, कुछ ही जगहों पर, मतलब हम पूरी तरह से नहीं कह सकते हर जगह paper leak ही हुआ है, लेकिन कई जगहों पर paper leak होने की पुष्टि हुई है और इसमें नकारा नहीं जा सकता है। बहुत सारे स्टेट हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, कई सारे स्टेट हैं जहां पर पेपर पूरी तरह से फेयर हुआ है, कई जगहों पर छुटपुट पेपर के लीक होने की बात आई है। और निश्चित तौर पर आप जानते हैं कि जब बड़े पेपर होते हैं तो ऐसी घटनाएं घटती हैं और ये गलत है। ऐसे अराजक तत्व जो हमारे समाज में होते हैं वो चीज़ों को गलत करते हैं और छोटे से लाभ के लिए पता नहीं उनको क्या इससे क्या मिलने वाला है, उस लाभ के चक्कर में बहुतों की बहुत बड़ी मेहनत को बर्बाद कर देते हैं। लोग इस पेपर के लिए इतनी लंबी तैयारी करते हैं, कोचिंग करते हैं, फीस देते हैं, पढ़ते हैं, छः महीने तक मेहनत करते हैं, एग्जाम सेंटर्स तक जाते हैं और उनकी सारी मेहनत पर, उनके सारे किए धरे पर पानी फिर जाता है जब ऐसी बातें उड़कर आती है सामने कि अब paper leak हो गया, पेपर दोबारा कराया जाएगा।
आज मैं कुछ प्रश्नों पर यहाँ पर कुछ ऐसी बातों पर चर्चा कर रहा हूँ जो चर्चा जरूरी है, आप देख लीजिए। मैंने यहाँ पर सबसे पहला बिंदु रखा है, क्या paper leak है, मैंने उस पर स्पष्ट किया अभी रवैया अपना, अपना रुख भी स्पष्ट किया। दूसरा, एग्जाम के कैंसिल होने के बारे में आप क्या कहते हैं, क्या सच में एग्जाम अब दोबारा होगा, रिजल्ट क्या आएगा कि नहीं आएगा, आंसर की का क्या होगा, सीबीएसई का क्या रुख है, मैं इन पर ही कुछ बातें आपके सामने अपनी साझा कर रहा हूं, अपने विचार साझा कर रहा हूं। सबसे पहले तो मैं बता दूं paper leak का जो मैंने आपको स्पष्ट किया कि कई जगहों से निश्चित तौर पर जो कि सीबीएसई जिसको कभी भी ऑथेंटिक नहीं मानता, याद रखिएगा, कभी भी व्हाट्सएप की न्यूज को, कभी भी इस तरह की न्यूज जो कि, जो सोशल मीडिया के माध्यम से मिलती है, सीबीएसई आज तक कभी भी अपने पेपर को इस तरह से कैंसिल करा के फिर से दोबारा नहीं कराया, ये मान के चलिएगा। तो पेपर के लीक होने की बात आई तो है, लेकिन उसका कोई आधिकारिक पुष्टि सीबीएसई ने नहीं करी है। उनका यह कहना है कि हमारे पास कहीं से जहां से भी खबरें आई हैं उस पर अभी जांच हो रही है, अगर सच में वहां पर ऐसी बात है तो उसको हम कैंसिल मानेंगे, वहां पर सच में कार्रवाई होगी, उन उन सेंटर्स पर कार्रवाई होगी जहां पे ये paper leak होने की बात सिद्ध और पुष्टि उसकी हो जाएगी। एग्जाम के कैंसिल होने की बात मैं कहूं तो पूरी तरह से एग्जाम कैंसिल नहीं होगा, ये गारंटी है। सीबीएसई एग्जाम कैंसिल नहीं करेगा। हाँ, सच में जहां पर उसको ये पता चलेगा, जहां पर वह क्लियर हो जाएगा, जहां पर उसे समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर सच में paper leak हुआ था, यहाँ पर जो है चीटिंग हुई थी, यहाँ पर नकल हुई थी, वहां के सेंटर्स का paper leak कैंसिल करके वहां पर फिर से दोबारा पेपर शायद करा सकता है। लेकिन वो तब जब वह पूरी जांच कर लेगा, सब कुछ समझ लेगा, तभी ऐसा कराएगा, क्योंकि वह कभी भी अपने ऊपर क्वेश्चन मार्क नहीं लगाता है। ये आप बात जान लीजिए अच्छी तरह से। तो इसको आप क्लियर कर लो कि पूरी तरह से पेपर कैंसिल नहीं होगा। आपने जो किया है अब उसका आपको रिजल्ट दिखेगा। आपको आपने पेपर वन दिया है, पेपर टू दिया है, जैसा परफॉर्मेंस किया है आपने, हो सकता है प्रभाव में आकर के आपने गलत लिख दिया हो, सकता है प्रभाव में आके आपने लिखा ही ना हो, बहुत चीजों पर आपके फर्क पड़ा हो, तो उसका इंपैक्ट आपको दिखेगा, समझ लीजिएगा। जिन्होंने अच्छा किया है, आगे की आने वाली वैकेंसी अर्थात बीपीएससी, डी ट्रिपल एस बी और इन सुपर टेट के बारे में भी बोल रहा हूं, इन सब के ऊपर तैयारियां करना शुरू कर दें अगर आपका पेपर अच्छा है, आपके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं तो। अब बात आती है एग्जाम के दोबारा होने की, तो मैंने तो इतना क्लियर कर दिया कि जब सीबीएसई कभी भी अपने ऊपर ब्लेम और क्लेम नहीं लेना चाहता है तो वो कभी भी पेपर को दोबारा पूरी तरह से ऑर्गेनाइज नहीं कराएगा। वो इतना बड़ा फिर से ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट, फिर से चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने की मूड में नहीं है, नहीं करेगा। सीबीएसई साफ साफ इस चीज़ को स्पष्ट करता है। अभी तक उनके ऑफिशियल साइट पर किसी भी प्रकार के पेपर के लीक होने की बात को रखा ही नहीं गया है। इसलिए आप ये मान के चलो, रिजल्ट जो मैंने यहाँ पर अगला बिंदु रखा है, रिजल्ट का क्या होगा, रिजल्ट भी आएगा, आंसर की भी आ जाएगी। दो तीन दिन का वेट करिए, आपको आंसर की भी मिल जाएगी और रिजल्ट भी आ जाएगा। तो रिजल्ट भी आएगा, आंसर की भी आएगी। जैसा आपने परफॉर्म एग्जाम में किया है, ईमानदारी के साथ, बेईमानी के साथ नहीं, ईमानदारी के साथ, उसका इंपैक्ट आपको रिजल्ट में, अपने स्कोर कार्ड में आपको देखने को मिलेगा।
सीबीएसई अपनी तरफ से पूरी तरह से इस चीज़ को फेयर बता रही है। सीबीएसई ने क्लियर किया है कि भाई हम जब तक चीज़ों को क्लियर नहीं कर लेंगे, अलग अलग स्टेट, दिल्ली हो, उत्तर प्रदेश, बिहार, जहां जहां पेपर के लीक होने की बात आई है, वहां वहां अगर जब तक वो क्लियर नहीं करेगा तब तक वो किसी प्रकार के एक्शन को लेने के दशा में नहीं है। अब आपके ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आपके मन में इस समय क्या चल रहा है। निश्चित तौर पर जिनका पेपर अच्छा हुआ होगा उनके मन में तो यही चल रहा होगा, भाई ये भी एक गुट बन गया होगा एक प्रकार से, इस समय विरोध की बात होगी दो प्रकार के लोगों की। जिनका पेपर अच्छा हुआ होगा उनके मन में है कि पेपर बिल्कुल कैंसिल ना हो, हमने बड़ी मेहनत से पेपर दिया है, हमारे अच्छे मार्क्स आने की उम्मीद है, तो हम निश्चित तौर पर पेपर को कैंसिल होते देखना नहीं चाहते हैं। लेकिन जिनका पेपर नहीं अच्छा हुआ होगा तो उनके मन में तो चल ही रहा होगा कि पेपर कैंसिल हो जाए, नए सिरे से पेपर हो, फिर से सारी चीजें हो और फिर से हम अच्छा परफॉर्म कर पाए। ये बातें उनके मन में चल रही होगी। ऐसा ही है। कमेंट में आप जरूर लिखिए कि पेपर आप कैंसिल दे, होते देखना चाहते हैं कि नहीं होते देखना चाहते हैं। फिलहाल मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ पेपर के कैंसिल होने की गुंजाइश, उम्मीद बहुत ही कम है, बहुत ही कम है, नहीं होता है। ठीक है, पेपर कैंसिल बिल्कुल नहीं होने की स्थिति में है। आप ये मान के चलो रिजल्ट आएगा, आंसर सीट भी आएगी, आंसर की भी आ जाएगी एक दो दिन के अंदर, और सारी चीजें प्रक्रिया में चलेगी। अब जिनका पेपर खराब हुआ है अब वो अगले एग्जाम की तैयारी करना शुरू कर दे फिर से जुलाई अगस्त वाले पेपर के लिए। अभी के लिए आप लोग जिनका अच्छा हुआ अगली जो वैकेंसीज है, जो शिक्षक भर्ती है, उसमें अपने को इन्वॉल्व करने की प्रक्रिया में आप लोग लग जाइए। मेरी तरफ से ये छोटा सा संदेश आपको था, इसलिए मैंने कहा कि एक वीडियो आपको प्रोवाइड कर दें। हमने आपको शॉर्ट्स के माध्यम से एक वीडियो दिया भी था जिसमें मैंने उस समय भी स्पष्ट किया था कि ऐसी भ्रामक खबरें हैं और वो भ्रामक खबरों को आप जो है अभी अपने दिमाग से निकाल कर अपना सोल्यूशन, अपनी चीज़ों को देख लीजिए, जो आंसर का मिलान कर लीजिए और निश्चित तौर पर अगर जो सही दिशा में काम कर रहा हो इस तरह से हमारी बातों को सुनकर सही दिशा में जाएगा। अपने कमेंट्स में अपने विचार जरूर रखिएगा कि आपके मन में क्या चल रहा है, क्या सच में अगर पेपर आपको लगता है कि लीक हुआ है तो उसका क्या होना चाहिए, और आपने, मैं आपके कमेंट्स भी लेना चाहूँगा कि क्या आपने कौन सा पेपर दिया है, आपके पेपर का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, क्या सच में जो आपने पढ़ा वो चीज़ें आपने देखी देखी है कि नहीं देखी है, आपके मार्क्स के आने की उम्मीद क्या है और आगे आपकी तैयारियों का क्या रुख है और किस तरह से आप सीबीएसई के इस रुख से सहमत है कि नहीं सहमत है। मेरी तरफ से इतना ही। कुछ और अपडेट आता है मैं फिर से वीडियो लेकर आपके सामने आता हूँ। अगली शिक्षक भर्तियों की तैयारी के बारे में भी मैं आपको और अपडेट्स प्रोवाइड करता रहूंगा। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.